बीसीसीआई ने कोरोना वायरस को ध्यान में रखते हुए इंडियन प्रीमियर लीग को 15 अप्रैल तक के लिए स्थगित कर दिया था। रिपोर्ट के अनुसार बोर्ड टूर्नामेंट को अगस्त-सितंबर में कराने का विचार कर रही है। हालांकि यह फैसला कोरोना वायरस की स्थिति को देखते हुए लिया जाएगा। ऐसे में फैंस ने भी इस पर अपने विचार रखे। उनका मानना है कि देश की मौजूदा स्थिति को देखते हुए आईपीएल नहीं कराना चाहिए और लीग को इस साल रद्द कर देना चाहिए।
I think uh, in this time uh, we should avoid the tournaments. Uh, I think we should avoid the in empty stadiums also, so without audience. Uh, it's uh, it's not the right time for IPL as of now.
I think uh, this must be can cancelled because uh, it is a problem that we are facing. It is a very huge problem.
Of course, it should be cancelled. As you can see, a lot of sporting events have been hauled up, uh, halted, uh, especially the Euro 2020, which is which is now being uh, postponed to next year, which is also known as the Euro 2021, and uh, also the Olympics, which is which has now been postponed to the next year.
और आईपीएल होने वाला है उसे भी पोस्टपोन करना चाहिए क्योंकि ये टाइम है कि हम लोगों को सोशल गैदरिंग्स नहीं करनी है। और अगर हम आईपीएल कर लेंगे या cricket या ओलंपिक्स कर लेंगे तो हम चाहे ना जाएँ, चाहे उनके पास कोई ऑडियंस ना हो, लेकिन स्पोर्ट्समैन को जाना ही पड़ेगा। एक एक इंसान हज़ार हज़ार लोगों को इन्फेक्ट करने की ताकत रखता है। तो ये ऐसा टाइम है कि अब हमें हर सोशल गैदरिंग से हटना चाहिए।
तो आईपीएल को मेरे हिसाब से पोस्टपोन करना चाहिए क्योंकि अगर होता है तो अच्छा स्टेप होगा।
In my opinion, IPL should be cancelled because in India right now we are not in any situation to hold such tournaments.
तो आईपीएल इस साल का कैंसिल होना चाहिए क्योंकि कोरोना वायरस ऐसी बीमारी है जो लोगों में ह्यूमन कांटेक्ट की वजह से फैलती है। तो अगर आईपीएल हुआ तो बहुत सारे लोग स्टेडियम में मैच देखने आएंगे, जिसकी वजह से ये बीमारी और तेज़ी से फैलेगी। तो इस साल का आईपीएल नहीं होना चाहिए।
Uh, it is also very obvious uh, in any kind of sports event where multiple uh, athlete, m- multiple sports person are coming from different different nation or different, different continents, they should not gather at this time duration when a pandemic is going around.